हुआ दोस्तों स्वागत हमने चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर ब्रिजेश्ट दोस्तों यह 20th सम जो कि अगर चैप्टर की बात करू तो एरिया रिलेटेड़ तू सर्कल्स के चैप्टर का है सो चली दिखते हैं किस तरीके से सॉल्व करना है इसको आपको उसने चुप-चाप दिया हुआ है कि भाई शेड़ डिजन मैं बता रहा हूं कि यह है शेड़ डिजन और फिर आपको निकालना है शेड़ डिजन का एरिया और बाकि जब शेप दिये हुए है वह इसदर मेंशन सीमिलर लगत हैं सेमी संते हैं और इसको इसको आरवन इकोल टू 1.5 सेंटी मेटर वैन दिया हुए है तरड बनिए ससे आना 1.5 सेंटे मेटर आपका luxury और यह क्या है अगया अगेनि सर्वाइ टू 1.5 शेंटगेटर पॉंपॉंटर 550 BTS चुछ क्रेयर अगैं존 तरिके से इसको R2 लेते हैं, R2 कितना बोला इसमें, Circle of Diameter 4.5, तो R2 कितना हो जाएगा, 4.5 का आधार, देखे हैं न, यहने Semicircle of Radius 4.5 cm का सबसे बड़ा होला है, तो इसका R3 लेते हैं, R3 इखल टू 4.5 cm, बड़े वाले का R3 है, बड़े वाले का R3 है, और फिर यह वाले का R2 है, और बाकि छोटे तीन जो सेम है, उसका R1 लेते हैं, और ड्रॉ कियों बोला, Find the Area of Shaded Region solution, चले देखते हैं, कैसे करना है, देखते हैं, अब बज़े एक बात बताओ, Area of Shaded Region मतलब कहा है, यह जो सेमी सर्कल है, इसका, यह उपर वाले सेमी सर्कल का, प्लस देस, ठीक है, प्लस देस, माइनस देस, देस, इसका एरिया, माइनस करने पर, ठीक है, तो, Area of Shaded, Area of Shaded Region, Area of Shaded Region, equal to, सबसे पहले, जो बड़े वाली सेमी सर्कल का, Area निकालेंगे, तो, जाएगा, half, pi, half, pi क्या, r3 square, ठीक है, फिर, छोटू वाले को, आड़ करेंगे, half, pi, r1 square, ठीक है, साब पूरा टूटल एरिया आगा, पूरा स्ट्रक्चर, जो शेप है, उसका, area निकालेंगे, minus, उसमें साब minus करोगा, किसको, इसको, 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 माइनस करना, मतलब, half, pi, r1 square, प्लस, इस सर्कल को, माइनस करना, तो, pi, r2 square, प्लस, अगें, half, pi, r1 square, किसका है, इसका, ठीक है, सो, फॉर्मुला देखते है, क्या बन रहा है, half, pi, r3 square, plus, half, pi, r1 square, इसका, calculation बढ़ा होने वाल है, तो, आप थोड़ा सक, patient रहना, तो, जब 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 जब, half, plus, half, कितना बजाएगा, जब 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 जब, pi, r1 square, plus, pi, r2 square, ठीक है, जब जब जब, हाफ, pi, r3 square, plus, bracket open करने जब जब जब, pi, r1 square, minus, pi, r1 square, sorry, minus, होजाएगा, minus, pi, r2 square, ठीक है, जब जब जब, half, pi, r3 square, half, pi, r1 square, minus, pi, r1 square, कितना होजाएगा, negative of half, pi, r1 square, minus, pi, r2 square, इसमें से half common लेता हूँ, मैं, जब जब जब, pi, आप यहाँ पे, half, और pi, pi by 2, common लेता हो, तो बचेगा, क्या, r3 square, minus, r1 square, minus, careful दोस्तो, 2, r2 square, ठीक है, half common ले, अगर, bracket में डालते हो, तो अंदर डालते हो, तो, 2, 2, cancel जाता ही, न, so, हो रहा क्या है, सिनारियो क्या हो रहा है, आपको, r3, r1, r2 का value डालना है, और फिर, calculation करना है, आ जाएगा, आपसे, ठीक है, so, यह लिख लेता है, therefore, area of shaded region, equal to, क्या relationship आया, pi by 2, एक तो, pi by 2 था, फिर, r3, r1, r3 square, minus, r1 square, minus, 2, r2 square, ठीक है, वेर, अपने बाहस, r3 equal to, r3 equal to, kya, r3 equal to 4.5 cm, r1 equal to 1.5 cm, and r2 equal to, r2 कितना है, r2 किसका है, इसका न, r2 is 4.5 का आधा, ठीक है, so, this is equal to, pi by 2, r3, 2, मतलब 4.5 का square, minus, r1, 1.5 का square, minus, 2 into, r2 square, मतलब, 4.5 का square, upon 4, देखो, 2 का भी तो square होगा, समझे है, या ही mistake होता है, आपका, pi by 2, 4.5 का square, minus, 1.5 का square, minus, एक क्या हो जाएगा, आपका, 4.5 का square, upon 2, ठीक है, अभी 1, minus, half वाला, तो, क्या हो जाएगा, pi by 2, 4.5 का square, upon 2, minus, 1.5 का square, ठीक है, so, अब यहाँ पे, आप calculate करो, अब देखो, इसको, 4.5 का square निकारो, और divide by 2 करो, calculate करने के बाद, आपका आता है, 10.125, और बाद में, 1.5 का square क्या है, 2.25, ठीक है, उसके बाद, यह हो जाएगा, 22 by 14, इन्टू, अब इसको, subtract करना, यह हो जाएगा, 7.875, ठीक है, अब इसको, multiply करके, divide करो, तो, आपका, अंसर आता है, 12.375, और वो भी क्या, cm2, देखो, calculation तो मैं नहीं बता हूँ, calculation तो, जो, final calculation हो, आपको यह करना पड़ेगा, तो, पहले, multiply करो, बाद में, divide करो, ठीक है, और आपको, यह answer आता है, तो, area of shaded region क्या है, area of shaded region क्या है, 12.375 cm2, So, I hope दोस्तो, आपको यह explanation समझ में आया होगा, तो, पहले कोई doubt होगा, तो, आप मझे comment section में mention करके, लिख सकते हो, जो भी होगा doubt, मैं ट्राइ करोंगा, आपके doubt solve करने, मिलते हैं अगले वीडियो में, तो लिए टेक केर, and do watch my upcoming videos, and please do share my videos, and please subscribe my channel for future coming videos, Thank you, bye-bye.